जड़ से काले घने लंबे बाल होंगे बस इसके इस्तमाल करना शुरू कर दो नमस्कार, Airway TV में आपका बहुत बहुत स्वागत है अगर आप लंबे घने बाल पाना चाहते हैं तो आईए आज बात करते हैं कि ऐसे नुस्के के बारे में जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं आपको इतना बहतरी result मिलेगा जो कि आपको कोई और नहीं दे पाईगी इस नूस्के को बनाना बहुत ही साथ आसान है साथी साथ इसमें जितने भी चीज़ें हम इस्तमाल करेंगे वो पूरी तरीके से प्राक्रितिक होंगी इस नूस्के के इस्तमाल से आपके बालो की लंबाई तो बढ़ेगी लेकिन साथी साथ इस बात का भी आप ध्यान रखें कि इससे आपके बालो को किसे भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं पहुचेगा इसलिए आप बीना किसी चिंता किस नूस्के का इस्तमाल करके अपने बालों के लंबाई को तेजी सा बढ़ा सकते हैं इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपको बता दूँ कि अगर आपने हमारे चैनल आरेवेट टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है इस नूस्के में आपको करना यह है कि इस तरीके से अरीठा पोडर का एक चमच इस तरीके से ले लेना है साथी साथ बाल बहुत ही तेजी से काले होने लगते हैं आप खुद ही सोचिए कि आपके बाल तो लंबे हो जाएं लेकिन आपके बाल पूरी तरीके से सफेद हो तेजी से लंबे सफेद बाल किसे को पसंद नहीं होते हर कोई चाहता है कि उसके बाल शाइनी हो काले हो और लंबे हो तो वो काम ये olive oil करेगा इस तरीके से आपको एक चमच olive oil लेकर कि इस पर add कर देना है अब इसके बाद तीसरी ज़रूर चीज़ जो आप इस्तमाल करेंगे वो रहेगा इस तरीके से एक vitamin E की capsule इसका liquid आप इस तरीके से इस नुस्खे में add कर दीजिए यह जो vitamin E का capsule होता है यह हमारे बालों की चमक बढ़ाता है साथी साथ बालों को पूरा portion देता है अब इसके बाद आपको इन सारी चीज़ों को आपस में अच्छी तरीके से मिला लेना है तो आप देख सकते हैं कि हमने इन सारी चीज़ों को आपस में अच्छी तरीके से मिला लिया है और हमारा नुस्खा जो ही वो पूरी तरीके से बनके तयार हो चुका है आईए चली जानते हैं कि इसका आपको इस्तमाल किस तरीके से करना है तो इसका इस्तमाल करना बहुत ही ज़ादा सिंपल है, सबसे पहले आपको इसे इस तरीके से बनाना है, और आपको अपने बालों को जो धो लेना है, साफ कर लेना है, और ध्यान रखिए, गीले बालों में आपको इसे इस्तमाल नहीं करना, आपको सबसे पहले अपने बालों को सुखा लेना है आप क्या करेंगे आपके इस नुस्खे को इस तरीके से बना करके रख लीजिए और इसे जो अपने बालू की जड़ो पर अच्छी तरीके से लगाईए सबसे पहले इसे आपको अपने बालू की जड़ो पर लगाना है उसके बाद बाकी बचे नुस्खे क effective तरीके से काम कर पाएगा तो बना करके इस्तमाल करने का process बहुत ही जाद सिंपल है लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह ही कि आपको इसे कब-कब इस्तमाल करना है तो आपको इसका इस्तमाल हफते में तीन बार करना है तो इस हिसाब से आप हर एक alternate day पर इसका इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप इस तरीके से करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके बालों की growth बहुत ही तेजी से होगी साथी साथ जो सफेद बाल आपकी सरपर होंगे वो भी पूरी तरीके से गाया भजाएंगे अगर आपको आयरवेट टीवी का ये वीडियो पसंद आये हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए साथी साथ ऐसी और नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्रीब कीजिए मैं मिलता हूँ आपसे दूसरे वीडियो में किसी और ने नूसके के साब तब तक लिए नमस्कार